हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब आज में लेकर आई हूँ गुजरात और महाराष्टरा में बनने वाली एक बहुत ही खास रेसिपी जिसे पूरी के साथ में सर्फ किया जाता है देखने में ये साधारर सी लगती है लेकिन इसका स्वाद ऐसा है कि एक बार अगर आप खा लेंगे तो इसे बार-बार बनाना चाहेंगे इसे कहते हैं आमरस अगर आप आम खाने के शौकीन है तो इसका टेस्ट आपको बेहत पसंद आएगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा चैनल पे पहली बार आएगा तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा तो चलिए बनाते हैं ये आमरस पूरी वैसे तो गर्मी का मौसम खतम हो चुका है आम भी नहीं आ रहा है लेकिन मुझे कल्य मार्केट में मिल गए अगर आपको आम नहीं मिल रहे हैं तो आप फ्रोजन मैंगो पल्प कर यूज़ कर सकते हैं उससे भी ये बनाया जा सकता है ये हाफुज है आप खेसर से बना सकते हैं या जो भी मीठा आम आपको मिले वो यूज़ कर सकते हैं कच्चे आम अगर लग रहे हैं तो उनको यूज़ नहीं करना है मीठे और पके हुए आम चाहिए हमें इन्हें लगबग 2-3 घंटे के लिए पानी में भीगो देना है और इसके बाद हम इसका पल्प निकाल लेंगे तो सबसे पहले इसे पील करके हम इसे छोड़े-छोटे पीसेज में कट कर लेंगे मैंने यहाँ पर लगबग 5-6 आम लिया हुए थे आप अपने हिसाब से कोड़ेटी कम ज्यादा कर सकते है इसमें हम डाल देंगे चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से जितना भी चाहे उतना मीठा कर सकते है यह पूरी तरह से ऑप्शनल है आप इसे बीना चीनी के भी ब क्योंकि इसमें अगर फाइबर्स आएंगे और मुह में जाएंगे तो उसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है तो यह देखिए प्यूरी बन के यहाँ पर तयार हो गई है अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा इलाइची पाउडर जिससे इसका स्वाद और भी ज्यादा अच्छा हो जाएगा अब यह बहुत ज्यादा थिक है तो इसमें थोड़ा सा पानी मिला देंगे आप कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से रख सकते हैं आपको ज्यादा थिक चाहिए तो आप ऐसे ही रखिए रणिंग चाहिए तो पानी थोड़ा सा ज्यादा मिल तो यह देखे मैंने इसमें थोड़ा सा पानी मिला कि इसको वापस से चलाया है और आप देख सकते हैं हलका सा यह running है और खाने के लिए बिल्कुल perfect है आप इसे airtight container में fridge में रख सकते हैं और दो से तीन दिनों के लिए store कर सकते हैं तो ये हमारा आमरस बन के तयार हो गया है आप चाहें तो इसे ऐसे ही serve कर सकते हैं या फिर मेरी तरीखेसे में कुछ केसर के धागे भी डाल सकते हैं इसे दिखने में बहुत ही सुन्दर लगता है और बहुत ही प्यारा सा color आता है इसे हम serve करते हैं पूरी के साथ में तो पूरी भी बना लेते हैं परिशान मत हो यह यहां पर पूरी की recipe में लेकर नहीं है हूँ तो गर्मा गर्म पूरी के साथ इसे serve करते हैं और तयार हो गया है हमारा आमरस पूरी देखने में बहुत ही बढ़िया लगता है और खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी रेसिपी कैसी लगी मुझे कॉमेंट में ज़रूर बताईएगा अच्छी लगी हो तो लाइक करेगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिएगा फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए बाई बाई